हेलो एवरीवन, यहाँ पर बिहार जिला स्तर नई बहालियाँ जो है निकल करके आई है, जिसमें आपका निम्न प्रकार की बहालियाँ है, जैसे nurse है, Paramedical staff है, Helper की है, स्टोर कीपर है, Cook है, हाउस कीपर सहित जो है यहाँ पर अन्य पदों की बहालियाँ जो है यहाँ पर जारी की गई है। साथ ही साथ मैं बता दूँ आपको कि आठवीं पास, दसवीं पास एवं इंटर पास के लिए यहाँ पर बेहतरीन जो है मौका मिलने वाला है, जिसका आवेदन जो है यहाँ पर शुरू हो गया है। तो चलते टाइम को वेस्ट न करते हुए नोटिफिकेशंस की तरफ बढ़ते हैं। नोटिफिकेशंस जो है आपको यहाँ पर निकल कर के आ रही है, जो कि समाहरणालय दरभंगा की तरफ से, जिला बाल संरक्षण इकाई की तरफ से ये नोटिफिकेशंस जो है जारी की गई है। जो कि मैं बात करूँ यहाँ पर राज्य बाल संरक्षण समिति समाज कल्याण विभाग बिहार की तरफ से ये आपको बाल संरक्षण योजना अंतर्गत संचालित छः से अठारह वर्ष की आयु वर्ग की देख रेख के लिए जो है ये नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया है, जो कि आपको यहाँ पर संविदा आधारित जो है ये आपको job होने वाली है। और मैं बता दूं कि ये जो है यहाँ पर स्पष्ट तरीके से दिया हुआ अस्थायी पदों के लिए संविदा आधारित यानी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस job होगा, जिसमें आपका जो पहला जो पद निकल करके आ रहा है वो है ऑफिस इंचार्ज का, जो कि एक पोस्ट के लिए है। यहाँ पर you are categories वालों के लिए यहाँ पर पोस्ट जो है निकाली गई है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस की बात करेंगे तो यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए सोशल वर्क में या सोशोलॉजी में या साइकोलॉजी में या पॉलिटिकल साइंस में या फिर लॉ या graduate in any other stream में आपको होना चाहिए। साथ ही साथ आपको जो है चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए एंड चाइल्ड रिलेटेड जो है आपका कोई प्रोग्राम तीन ईयर का एक्सपीरियंसेस होना चाहिए, उनको जो है आपको प्रायोरिटी पहले दी जाएगी। वही आपको बात करें डिजायर कॉम्पिटेंसेस की, तो आपका जो है excellent oral and written communication skill in Hindi, यानी कि आपको जो है हिंदी में अच्छे से लिखने और बोलने का नॉलेज आपको होने चाहिए। उसी तरीके से निम्न प्रकार की जो है आपको एबिलिटी जो है यहाँ पर दिया गया है, जो कि यहाँ पर कौन लोग फॉर्म भर सकते हैं, तो जिनकी उम्र पचपन साल से नीचे है, यानी कि पचपन साल तक की उम्र के लोग जो है यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं, जिनकी सैलरी जो होगी वो आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड होगी, यानी कि पच्चीस हज़ार रुपये जो है ऑफिस इंचार्ज के लिए यहाँ पर सैलरी जो है गवर्नमेंट पे करने वाली है। वही बात करेंगे काउंसलर की, तो काउंसलर के लिए जो है एक पोस्ट निकाला गया है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन जो है ग्रेजुएट इन साइकोलॉजी या सोशल वर्क या या फिर सोशोलॉजी या फिर any other stream with diploma in child protection में आपको होनी चाहिए। वहीं जो है एक्सपीरियंसेस में है यहाँ पर दो साल का चाइल्ड प्रोटेक्शन का या उससे रिलेटेड प्रोग्राम का यहाँ पर एक्सपीरियंसेस जो है यहाँ पर मांगा जा रहा है। वही अगर हम बात करें कि आ, यहाँ पर जो है अब इसमें भी जो है यहाँ पर आ, बोलने का या लिखने का जो है हिंदी शुद्ध जो है यहाँ पर आना चाहिए, कम्युनिकेशंस बेटर होना चाहिए, ऑफिस एमएस ऑफिस का जो है यहाँ पर नॉलेज होना चाहिए। साथ ही साथ अगर एज की मैं बात करूँ तो इसका भी जो है पैंतालीस साल तक के लोग यहाँ पर फॉर्म को है फिल कर सकते हैं, जिसके लिए सैलरी जो होगी वो सत्रह हज़ार पाँच सौ करीब जो है यहाँ पर सैलरीज जो है मिलने वाली है। वही अगर हम बात करें तीसरी बहाली इसकी तो यहाँ पर केस वर्कर का या फिर प्रोबेशन ऑफिसर या फिर कहेंगे चाइल्ड वेलफेयर ऑफिसर की यहाँ पर जो है बहालियाँ होंगी, जो कि एक पोस्ट के लिए यहाँ पर जो है होने वाली है। अगर वही हम बात करें कि क्वालिफिकेशंस की तो इसमें भी ग्रेजुएट इन लॉ या सोशल वर्क या सोशलॉजी या फिर साइकोलॉजी या फिर पॉलिटिकल साइंस में आपका ग्रेजुएट होने चाहिए। इसमें भी जो है आपको एमएस ऑफिस का दो जो है नॉलेज जो है मांगा जा रहा है। साथ ही साथ जो है दो साल का आपको जो है चाइल्ड डेवलपमेंट में जो है नॉलेज होने चाहिए। और इसमें भी सेम जो है आपका एबिलिटी जो है यहाँ पर खोजा जा रहा है। सेम जो है यहाँ पर जो है आपको एज तक के लोग जो है यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं। और सैलरी जो होगी वो भी आपकी यहाँ पर सेम ही होगी, जो काउंसलर की यहाँ पर सैलरी सत्रह हज़ार पाँच सौ के करीब है। वही चौथी बहाली की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हाउस फादर या फिर हाउस मदर की यहाँ पर बहालियाँ होंगी, जो कि दो पदों के लिए होगी, जो कि एक पद ईबीसी के लिए होगा, एक पद यूआर के लिए होगा। इसमें जो है टेन प्लस टू जो है यहाँ पर पद जो है मांगा जा रहा है। और दो साल का जो है आपको चाइल्ड इन डेवलपमेंट सर्कमस्टांस में दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस भी यहाँ पर खोजा जा रहा है, जिसमें आपका जो है स्पष्ट तरीके से दिया हुआ है demonstrable sensitive for children in difficult circumstances, यानी कि बच्चों की देख रेख के लिए जो है आपका यहाँ पर सेंसिटिव यानी कि वैसे व्यक्ति जो कि बच्चे को सही तरीके से जो है ढंग से उसको रख सके, उनके लिए जो है यहाँ पर जो है पोस्ट जो है निकाली गई है, जो कि अब पचपन साल तक के व्यक्ति जो है यहाँ पर फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और उसकी जो सैलरी होगी वो ग्यारह हज़ार रुपये सैलरी होगी। वही पांचवी बहाली की अगर हम बात करें तो स्टोर कीपर कम अकाउंटेंट की है, जो कि एक पदों के लिए है, जिसकी यहाँ पर जो है जनरल कैटेगरीज के लोग जो है यहाँ पर फॉर्म फिल कर कर सकते हैं, जो कि इनकी क्वालिफिकेशंस होगी वो बीकॉम होगी, यानी कि यहाँ पर बीकॉम जो है यहाँ पर मांगा जा रहा है। और साथ ही साथ जो है दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस अकाउंटेंट में जो है आपका होना चाहिए। वही अगर हम बात करें तो एमएस ऑफिस का जो है नॉलेज होना चाहिए। और यहाँ पर पचपन साल तक के व्यक्ति यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं। और यहाँ पर जिसकी सैलरी होगी वो चौदह हज़ार रुपये करीब सैलरी होगी। वही अगर हम बात करें Paramedical staff की तो पैरामेडिकल के लिए भी जो है एक जो है यहाँ पर पद निकल कर के आ रहा है, जो कि यहाँ पर इंटरमीडिएट होना चाहिए with nursing and first aid की भी आपका यहाँ पर कोर्सेज जो है आपका होना चाहिए, यानी कि एएनएम का आपको जो है होना चाहिए कोर्सेज। और साथ ही साथ अगर हम बात करें यहाँ पर इसकी सैलरीज की, तो यहाँ पर जो है नौ हज़ार रुपये सैलरीज जो है यहाँ पर होने वाली है। साथ ही साथ बात करें Cook की, तो Cook के लिए भी जो है फंक्शनल लिटरेसी का जो है यानी कि सामान्य साक्षरता का यानी कि सातवां या आठवां पास यहाँ पर होने चाहिए, जो कि पचपन साल तक के व्यक्ति यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं, जिसकी सैलरी साढ़े सात हज़ार रुपये के करीब होगी। वही अगर हम Helper की बात करें तो Helper में भी सेम टू सेम सातवीं या आठवीं पास के लोग जो है यहाँ पर फॉर्म को फिल कर सकते हैं, जिसकी सैलरी छः हज़ार रुपये के करीब होगी। वहीं अगर हाउस कीपर की बात करें तो हाउस कीपर का भी सेम जो है यहाँ पर होने वाला है। वहीं स्पेशल एडुकेटर की अगर हम बात करें तो स्पेशल एडुकेटर के लिए जो है यहाँ पर बीएड मांगा जा रहा है, जो कि स्पेशल एडुकेशन में आपको जो है यहाँ पर बीएड होना चाहिए। उसकी जो सैलरी होगी वो आपको सत्रह हज़ार पाँच सौ के करीब जो है इसकी सैलरी मिलने वाली है। वही अगर हम nurse की बात करें ग्यारहवें नंबर बहाली की, तो यहाँ पर जो है nurse की जो है यहाँ पर जो है पोस्ट दी गई है, जो कि इंडियन नर्सिंग काउंसिल से रिकॉग्नाइज जो है आपका नर्सिंग कोर्स होना चाहिए, यानी कि ए एन एम का कोर्सेज जो है आपको होने चाहिए, जिसकी सैलरी जो है दस हज़ार रुपये के करीब आपको होगी। वही अगर हम बात करें केयर टेकर की, तो केयर टेकर के लिए जो है आपका मैट्रिकुलेशन या इंटरमीडिएट मांगा जा रहा है, यानी कि मैट्रिक या इंटर पास व्यक्ति जो है केयर टेकर के लिए फॉर्म फिल कर सकते हैं, जिसकी सैलरी जो होगी वो पचहत्तर सौ के करीब जो है इसकी सैलरी होने वाली है। और मैं आपको बता दूं कि ये जो फॉर्म जो है आपको फिलअप होना स्टार्ट हो गया है, जिसकी जानकारी आपको Darbhanga dot N I C dot in के वेबसाइट से आपको मिल सकता है, ठीक है। और इसका जो है फॉर्म कैसे भरा जाएगा, तो इसमें सारी जानकारियाँ जो है आपको दी गई है। सबसे पहली चीज़ ये कि आपका कॉन्ट्रैक्ट बेसिस होने वाला है, ये कोई सरकारी सेवा नहीं है। यह आपका परीक्षण एवं साक्षात्कार में सफल अभ्यर्थी के कार्य मूल्यांकन के आधार पर उनकी सेवा अवधि को जो है विस्तार किया जाएगा, यानी कि एग्ज़ाम और इंटरव्यू के माध्यम से जो सफल यानी कि जो पास करेंगे उनको जो है आपको कार्य मूल्यांकन यानी कि जिनका जो एक्सपीरियंस होगा उनके आधार पर जो है उनको यहाँ पर मेरिट लिस्ट लेकर के उनको जो है आपको job पे रखा जा सकता है। और उनका जो है इच्छुक प्रतिभागी जो भी होंगे वो अपना जो है आवेदन पत्र, बायोडाटा, फोटोग्राफ, योग्यता एवं अनुभव प्रमाण पत्र, स्वयं अभिप्रमाणित एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो और विज्ञापन प्रकाशन के तिथि के पंद्रह दिन के अंदर जो है वो अपना कार्यालय पता सहायक निदेशक जिला बाल संरक्षण इकाई दरभंगा को मेल पर यहाँ पर जो है भेज देंगे। उसके बाद जो भेजने वाले जो व्यक्ति होंगे उनका आवेदन जो है यहाँ पर स्वीकार नहीं होगा, यानी कि इतना जो भी डॉक्यूमेंट्स है उसको जो है आपको इस पे मेल करना है फॉर्म फिल करने के लिए, ठीक है। आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।